तो आ गए मेरे दोस्तों, आज vampire auto world पे जैसा मैंने आपको वादा किया था, कंटेंट नया लेकर आऊंगा और ज़बरदस्त लेकर आऊंगा। बोल रहे थे ना आप कि कुछ कॉपी करते हो, तो यार कुछ हमारी भी लिहाज किया करो, कुछ थोड़ा बहुत हमें भी कुछ करना पड़ता है। कॉपी नहीं करते हैं, स्टाइल हो सकता है मेरा और उनका मैच कर जाए। आप समझ गए होंगे मैं किन की बात कर रहा हूं। लेकिन आज का जो कंटेंट है वो बिल्कुल अपने आप में अलग है। यहां पर कॉर्नर में देख पा रहे हो, why should you buy any car, किसी कार को आप क्यों खरीदें, ये हमारा नया कंसेप्ट होने वाला है। हर दिन हर कार के बारे में आपको बताया जाएगा कि आप किसी कार को क्यों खरीदें, यानी कि वो प्रोपेगेंडा जो कंपनी अपनी किसी भी गाड़ी को बेचने के लिए यूज करती है, उस प्रोपेगेंडा के अकॉर्डिंग आपको बताया जाएगा कि कंपनी आपका फद्दू काट रही है या फिर आपको वास्तव में वही प्रोडक्ट डिलीवर कर रही है जो आप डिजर्व करते हैं या जिसके लिए आप पेमेंट कर रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम्स, जो क्वेश्चंस आप फेस करते हैं, उनके सॉल्यूशन लेकर के vampire auto world आ चुका है अपने नए show why should you buy a car. मतलब आप किसी भी कंपनी की कोई गाड़ी क्यों खरीदेंगे जब कंपनी आपको फद्दू बनाए। तो बात करेंगे आज हमारी सबसे पहली गाड़ी MG Astor के बारे में। MG के वो कौन से प्रोपेगेंडा है जिसके थ्रू MG अपनी नई नवेली एस्टर यानी कि ZS EV के पेट्रोल वर्जन को बेच रही है इंडिया के अंदर। बात करेंगे एक एक करके। शुरुआत करते हैं सबसे पहले गाड़ी के अंदर जो सबसे हाइप क्रिएट करने वाला फीचर था, पर्सनल एआई असिस्टेंस, अपने सेगमेंट का एकमात्र और पहला जो इस सेगमेंट में आता है। इसके अंदर आपको एक ऐसा रोबोट मिलता है जो कुछ कुछ आदमी की तरह लगता है, बाकी है तो एक रोबोट ही। इसके अंदर आपको jokes, news, Wikipedia, festival GIF, in car control, chit chat और English command, know it all, hilarious, attentive और वेल इन्फॉर्म्ड ये वाला रोबोट आपको मिलने वाला है। यानी कि MG Astor आपको कह रहा है कि आपके लिए पर्सनल असिस्टेंस गाड़ी के अंदर मौजूद है, यानी कि अब आपको असिस्टेंस बाहर से लेने की जरूरत नहीं है, आपकी गाड़ी खुद आपको असिस्ट करेगी, ये कहना है MG Astor का। क्या ये वास्तव में सच है? तो हम कहें ये सिर्फ आपको टॉप एंड trims के साथ ही मिलता है। इसके लिए आपको कम से कम सेकंड टॉप वेरिएंट ही परचेज करना पड़ेगा, तभी आप पर्सनल एआई असिस्टेंस वाले फीचर ले सकते हैं। हाइप में ये वाली बात हमें कुछ हजम नहीं हुई। अब बात करते हैं सेकंड फीचर की। तो आगे MG Astor के अंदर क्लेम किया गया है कि गाड़ी के अंदर आपको Autonomous Level 2 के फीचर दिए जा रहे हैं। क्या वास्तव में? हमें नहीं लगता ऐसा। क्यों? क्योंकि टेस्ला की जो अभी गाड़ियां आ रही है उनके अंदर भी Autonomous Level 2 आ रहा है, जहां पर आपको ड्राइवरलेस ड्राइविंग देखने को मिल रही है। इस हिसाब से हम कहें तो यहां पर ऑटोनोमस के फीचर तो हैं, लेकिन प्रॉपर लेवल 2 के नहीं है, क्योंकि अभी तक लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, लेवल 4, लेवल 5 का प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूशन है ही नहीं। इस गाड़ी के अंदर आपको Lane function, rear drive assist, adaptive cruise control, forward collision prevention, speed assist system और उसके अलावा Intelligent Headlamp Control जैसे फंक्शन देखने को मिलते हैं। यानी कि ये आपको ड्राइविंग ड्राइवर लेस नहीं देगी, लेकिन आपको असिस्ट करेगी कि आप गाड़ी को चलाइए, लेकिन हम आपको मदद करेंगे। अब बात करते हैं अगले प्रोपेगेंडा की। तो यहां पर गाड़ी के अंदर दिया गया आपको फ्रंट लुक के बारे में बात करते हैं। फ्रंट में गाड़ी बिल्कुल ZS EV जैसी ही लगती है आपको देखने में, क्योंकि है ही यही ZS EV के प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है। इसके अंदर बड़ी सारी ग्रिल रखी गई है, हुआकाई LED हेडलैम्प्स रखे गए हैं, बड़ा सा MG का लोगो है और उसके अलावा नीचे की तरफ आपको रडार मिलता है जो आपको Autonomous Level 2 कहने वाले फीचर्स को सपोर्ट करता है। अब आपको बता दूं, फ्रंट लुक और Autonomous Level 2 में जो फीचर दिए जा रहे हैं वो फीचर सिर्फ आपको इसके टॉप एंड वेरिएंट के ऑप्शनल के साथ मिलने वाले हैं। यानी कि गाड़ी के अंदर जो प्रोपेगेंडा यूज किया जा रहा है वो आपको अभी तक इसके बेस वेरिएंट में कहीं नहीं देखने को मिल रहा। अब बात करते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल की। रियर प्रोफाइल में आपको गाड़ी में एलईडी टेल लैंप्स के अलावा ड्यूल एग्जॉस्ट डिजाइन देखने को मिलता है, लेकिन वास्तव में एग्जॉस्ट एक ही है, डिजाइन आपको दो दिए गए हैं सिर्फ आपका फद्दू काटने के लिए। रिवर्स पार्किंग सेंसर सभी गाड़ियों के अंदर मिल रहे हैं। रिवर्स पार्किंग कैमरा किसी में सेकंड बेस से तो किसी में थर्ड बेस से स्टार्ट हो रहा है। इसके अलावा turbine inspired machine cut alloys दिए जा रहे हैं, तो diamond cut machine cut alloy हर गाड़ी प्रोवाइड करवा रही है। यहां तक आजकल तो आपको कस्टमाइज अलॉय व्हील का ऑप्शन मिल रहा है। यानी कि गाड़ी की रियर प्रोफाइल और एक्सटीरियर के हिसाब से बिल्कुल भी ये गाड़ी अपने प्रोपेगेंडा के हिसाब से सूट नहीं करती है। अब मूव करते हैं गाड़ी के अगले सेगमेंट इंटीरियर की तरफ। इंटीरियर गाड़ी का बहुत ही क्लासिक और जबरदस्त है। इसके अंदर आपको रेड और ब्लैक का इंसर्ट देखने को मिलता है। गाड़ी के अंदर 10.25 इंच की टच स्क्रीन देखने को मिलती है। उसके अलावा प्रीमियम लेदर का काम आपको डैशबोर्ड, सीट अपहोल्स्ट्री के अलावा गियर के साइड में और विंडोज के ऊपर अच्छा खासा देखने को मिलता है। उसके अलावा गाड़ी में बात करें तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है इसका बेस वेरिएंट से ही फुली डिजिटल मिल रहा है। यानी कि इंटीरियर के हिसाब से गाड़ी को बिल्कुल सही प्लेस किया गया और आपके लिए लेने का फायदे का सौदा ये है। आगे चलते हुए अगले सेगमेंट में बात करते हैं सेफ्टी और सिक्योरिटी में। गाड़ी के अंदर कहा गया कि First in Segment सेफ्टी मिल रही है, लेकिन क्या मिल रहा है वो नहीं बताया। First in Segment के नाम पे आपको हीटेड ORVM मिल रहे हैं, जो सिर्फ और सिर्फ विंटर्स में और जब आपकी हाई स्नोफॉल होती है या हिली एरिया है वहां के लिए यूजफुल ज्यादा बेटर है। उसके अलावा आपको हिल डिसेंट कंट्रोल मिल रहा है, जो इस सेगमेंट में अपने मात्रा के लिए पहला है। बाकी तो सारे वही है, 6 एयरबैग, ECF, TCS, HHC, सभी डिस्क ब्रेक के अलावा ultra high tensile, 360 camera top end variants के अलावा नहीं मिलता है। तो इसके अंदर First in Segment के सेफ्टी में सिर्फ दो ही फीचर देखने को मिलते हैं, लेकिन जो इसके बेस वेरिएंट के हिसाब से सेफ्टी का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया वो बहुत ही जबरदस्त, आप जाकर के खुद देख सकते हैं। बात करते हैं अगले सेगमेंट की, that is crafted comfort. Crafted comfort की बात करें तो गाड़ी के अंदर जबरदस्त कंफर्ट देने की कोशिश की गई है बेस वेरिएंट से ही।
बिल्कुल सही प्रोपेगेंडा कंपनी का है ये गाड़ी खरीदने के हिसाब से। इसमें कहा गया कि आपको इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग मिलने वाला है विद मोड एडजस्ट, जो अपने सेगमेंट में एकमात्र है। एडजस्ट कर सकते हैं आप, लेकिन स्टीयरिंग मोड एडजस्ट करना। उसके अलावा पैनारोमिक स्काई रूफ देखने को मिलती है बड़ी सारी। उसके अलावा rain sensing wiper, push button start stop, छह वे पावर एडजस्टेबल सीट, पिछली सीट को 60 रेशियो में, लेकिन बेस वेरिएंट के हिसाब से ये जबरदस्त वाले फीचर है। Auto headlamps, PM 2.5 filter, पांच यूएसबी चार्जिंग पोर्ट्स और auto AC with rear AC vent वाले जो फीचर हैं वो इस गाड़ी के बेस वेरिएंट से आपको मिल रहे हैं और मुझे पर्सनली बहुत पसंद आए हैं। यानी कि मैं कहूंगा कि आप इस गाड़ी के बेस वेरिएंट को क्राफ्टेड कंफर्ट के हिसाब से बिल्कुल उठा सकते हैं। टॉप चाहते हैं तो आपको ऑटोनॉमस लेवल टू भर भर के फीचर मिल रहे हैं। अब बात करते हैं आई स्मार्ट वाले फीचर्स की। गाड़ी के अंदर कहा गया है कि 80 से ज्यादा कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी वाले फीचर मिल रहे हैं, लेकिन मिल कहां रहे हैं वो आपको नहीं बताया गया। सेकंड टॉप वेरिएंट में अगर आप जाओगे तभी आपको I smart connected car technology वाले फीचर मिलेंगे। ड्यूल कमांड को सपोर्ट करता है, हिंदी, उसके अलावा इंग्लिश, और उसके अलावा आप इसको इंग्लिश में भी कमांड दे सकते हैं। इसके अंदर आपको आई स्मार्ट के कुछ पार्टनर्स भी हैं, जैसे Jio, Saavn music app, coin earth, park plus और मैप माई इंडिया जैसे फीचर इसके पार्टनर्स भी हैं। यानी कि कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी वाले जो फीचर्स हैं वो आप अगर बेस वेरिएंट खरीद रहे हैं तो उम्मीद नहीं कर सकते, आपको बिल्कुल बेसिक वाली गाड़ी मिलेगी। टॉप वेरिएंट के साथ ये बिल्कुल आपको मिलेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, तो गाड़ी के अंदर मिलती है आपको डिजिटल की, लेकिन डिजिटल की मिलती कहाँ है? टॉप ट्रिम के साथ। सिर्फ और सिर्फ टॉप ट्रिम अगर आप खरीदेंगे तभी आपको डिजिटल की मिलेगी। फायदे बहुत सारे हैं, लेकिन इस प्रोपेगेंडा के हिसाब से आप इस गाड़ी को नहीं खरीद सकते हैं, क्योंकि अगर आपने नीचे के तीन वेरिएंट उठा लिए तो आपको डिजिटल की तो छोड़िए, स्मार्ट की सिंपल वाली मिलने वाली है, तो उस हिसाब से नहीं कह सकते। लेकिन इस डिजिटल की के फायदे हैं, जैसे अगर आप डिजिटल की का यूज कर रहे हैं तो गाड़ी को किसी भी कंडीशन में की अंदर भूल गए या गाड़ी लॉक हो गई, गाड़ी का इंजन स्टार्ट करना है, एसी ऑन करना है, तो वो काम आप अपने मोबाइल से डिजिटली कर सकते हैं। इमरजेंसी की कंडीशन में इसको बिल्कुल यूज किया जा सकता है। उसके अलावा ये आपकी लाइव लोकेशन शेयर करेगा, in car remote control via I smart कर सकते हैं, और आई स्मार्ट एप्पल और एंड्रॉइड ऑटो के लिए आपकी ऐप भी है, एंटी थेफ्ट इमोबिलाइजेशन के साथ आती है, साथ में व्हीकल स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। यानी कि डिजिटल की बिल्कुल इसके लिए जरूरी है, लेकिन मिलेगी आपको सिर्फ टॉप ट्रिम के साथ में ही। बात करते हैं इंफोटेनमेंट वाले सेगमेंट की। भाई साहब बेस वेरिएंट के हिसाब से इस गाड़ी ने आग लगा दी। इंफोटेनमेंट की बात करें तो इस गाड़ी के अंदर 10.25 इंच की touch screen infotainment system base variant से मिल रहा है, जो कि स्पीकर और ट्विटर्स के साथ आ रहा है, और कंट्रोल सिस्टम भी बेस वेरिएंट से मिल रहा है। USB, FM, Bluetooth system, Android Auto और एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करने वाले फीचर्स हैं। यानी कि भाई साहब इंफोटेनमेंट गाड़ी का जान दिल कहें तो वो होता है, और वो बिल्कुल गाड़ी के बेस वेरिएंट से आपको दिया गया है।
तो ओवरऑल गाड़ी का जो एडवर्टाइजमेंट का प्रोपेगेंडा रहा है उसके अंदर कुछ ऐसे फीचर्स को भी इंक्लूड किया गया जो आपके बेस वेरिएंट से स्टार्ट होते हैं, लेकिन जो इसके सबसे ज्यादा यूजफुल वाले फीचर्स जो आप इस गाड़ी को यूनिक बनाते हैं, that is AI assistance, autonomous level two और उसके अलावा आई स्मार्ट, ये सिर्फ इसके टॉप ट्रिम्स के साथ ही मिलने वाले हैं। अगर ये सोच करके इस प्रोपेगेंडा में आकर के आप MG Astor खरीदना चाहते हैं तो सिर्फ आपके लिए टॉप ट्रिम्स ही बने हैं, बाकी आप इस गाड़ी को भूल सकते हैं। अन्यथा तो मार्केट में हजारों गाड़ियां हैं इस सेगमेंट में आने वाली जो और भी फीचर्स आपको प्रोवाइड करवाती हैं। तो ये था हमारा MG Astor के कंपनी के द्वारा कहे जाने वाला कि क्यों आप हमारी गाड़ी को खरीदिए, इस क्वेश्चन का जवाब। I hope आपको ये पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो video को बिल्कुल भाई साहब लाइक करके जाइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि हम उम्मीद करते हैं और आपसे बिल्कुल चाहेंगे कि आप सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके जाएंगे। मिलते हैं एक और बेहतरीन video के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।